नमस्कार दोस्तों, एस्ट्रो अमीच चैनल में आपका स्वागत है, हम शीवलिंग की पूजा भगवान भोले नात को खुश करके अपनी मनोकाम नौ की पूर्ती के लिए करते हैं, शीव शंकर बहुत आसानी से खुश होने वाले भगवान हैं, परंदु शीवलिंग की पू पातें क्या है, जिससे हमें बच के रहना है, उसके बारे में मैं आपको करम से बताता हूँ, कभी भी शीव जी की पूजा में शंक का उपयोग नहीं किया जाता, क्योंकि शंक चूड का वद भगवान संकर ने किया था, और शंक चूड का ही रूप माना गया है शंक, शंक चूड भगवान विश्नु का प्रीभक्त था, इसलिए भगवान विश्नु के पूजा में और उनके सभी आवतारों की पूजा में शंक का विसेस महत्तो होता है, शंक से ही भगवान विश्नु का अभिशेक और इसनान किया जाता है, इसलिए सिवलिंग की पूजा या प्रसाद में भी तुलसी का उपयोग कर देते हैं और उसी तुलसी डले हुए प्रसाद से शीव जी को भोग लगा देते हैं तुलसी का प्रसाद या तुलसी डल का उपयोग शीवलिंग में किसी भी रूप में नहीं किया जाता और नहीं शीवलिंग में इसे चढ़ाया जात यह पूरी तरह से वर्जित है तुलसी को भगवान विष्णु ने अपनी पत्नी का दर्जा दिया है इसलिए उनका उपयोग श्रीव जी के पूजा में पूरी तरह वर्जित है यह श्रीव विष्णु जी के ही पूजा में उपयोग किया जाता है तुलसी का उपयोग विष विष्णु पूजा को अधूरा माना गया है तो इसलिए तुलसी का उपयोग श्रीव जी के पूजा में बिल्कुल ना करें तुलसी को संख चूण की पत्नी भी बताया गया है तीसरा तिल का उपयोग तिल से बनी हुई सामगरी तिल से बनी हुई मिठाईया या तिल की चिक्की तिल के लड़ू या अन्य सामगरियों को शिवलिंग के पूजा में कभी भी उपयोग नहीं किया जाता क्योंकि तिल को भगवान विष्णू का मैल माना गया है या उनके मैल से तिल उत्पन हुआ है ऐसा माना जाता है इसलिए भगवान शिव के पूजा में तिल का उपयोग बिलकुल ना करें किसी विसेश परिस्थिती में जैसे मकर संक्रांती या किसी विसेश पूजा के समय अ पवाज़ जाते हैं भगवान भोलेनात बैरागी हैं उनको श्रीणार सामगरियों से दूर दूर का कोई नाता नहीं हैं कुम-कुम एक सरीणार सामगरि मानी जाती है इसलिए सुझी को या शिवछेयृवलिंग में कभी भी कुम-कुम से न सो स्षेय जाता और नहीं टीका लगाया जाता शीव जी को हमेशा चंदन या अश्ट दल आदी चीजों से ही उन्हें टीका लगाते हैं पांचवा समान नितह लोग हल्दी आदी का लेब भी शीव लिंग में कर दिया करते हैं जो शीव लिंग में पूरी तरह से वरजित है क्योंकि हल्दी भी एक स्रिंगार सामगरी मानी गई है और भगवान भोले नात को किसी भी प्रकार की स्रिंगार सामगरी का उपयोग नही नारियल का प्रशाद भी सामान नितह श्रीवलिंग में नहीं चढ़ाते हैं अगर आप श्रीवलिंग में नारियल प्रशाद के रूप में चढ़ाये भी हैं तो उसे फोड़ कर प्रशाद के रूप में ग्रहन नहीं करना है पूजा समगरी के बाद इसे नदी या तलाब में विसर्जित कर दिया जाता है, तो आप शीवलिंग के पूजा में इन विसेश साउधानियों का उपयोग ना, ज haut करिए और मैंने एक वीडियो भी बनाया है, जिसमें शीवलिंग के पूजा में किन फुस्पों उपयोग करना चाहिए, और क्या क्या भगवान शीव को पसंदीदा पुस्प है और फल है जिनका उप्योग करना चाहिए उस वीडियो को भी आप एक बार देख सकते हैं और आप अपनी मनो कामनाव पूर्ती के लिए शीवलिंग का पूजा पाठ अभिशेक करिए और इन वर्जित सामग्रियों से दूर रह करते हुए अपनी मनो कामनाव की पूर्ती करिए धन्यवाद